ये video science class ten chapter twelve का पार्ट थर्टीन है और अब हम बढ़ते हैं न्यूमेरिकल की ओर। तो जैसा कि पहला न्यूमेरिकल आप देख सकते हैं, an electric lamp whose resistance is 20 ohm. तो आप देख सकते हैं इसका रेजिस्टेंस कितना है, 20 ohm. And a conductor of 4 ohm. यहाँ आप देख सकते हैं 4 ओम का रेजिस्टर यहाँ पर लगाया गया है। तो दो रेजिस्टेंस आपको मिल गए R1 and R2। तो यदि आपको कॉम्बिनेशन में पूछेगा calculate the total resistance of the circuit, पहला तो R बराबर क्या हो गया, R1 plus R2। तो आप देखेंगे कि R1 क्या है, 20 ओम मान लीजिए, और इसको मान लीजिए R2, तो ये हो गया 4 ओम, किसे भी आप मान सकते हैं। तो ये क्या हो गया, 24 ओम टोटल रेजिस्टेंस आपका हो गया। अब आप देख सकते हैं ये कनेक्टेड है एक 6 वोल्ट के बैटरी से, यहाँ पर 6 वोल्ट का यहाँ पर बैटरी है, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पर क्या हो गया, 6 वोल्ट हो गया। और टोटल रेजिस्टेंस आपको क्या मिल गया, टोटल रेजिस्टेंस R बराबर 24 ओम हो गया। तो यदि बोला जाए कि इस पूरे सर्किट से होके करंट कितना पास हो रहा है, तो आप I का मान निकाल सकते हैं, और I का जब आप मान निकालेंगे तो V बराबर क्या होता है, I R। तो I निकालेंगे तो V बटा क्या हो जाएगा, R। तो I को इस प्रकार से निकाल सकते हैं आप, I is equal to V हो गया आपका 6 वोल्ट और R कितना हो गया आपका 24 ओम। तो आप जब डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा 0.25 एम्पियर। इस प्रकार से, यानी कि करंट कितना फ्लो हो रहा है यहाँ पर, 0.25 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है। इसका मतलब I बराबर क्या हो गया आपका, 0.25 एम्पियर। अब आप याद करें, मैंने बताया था कि जो सीरीज में कॉम्बिनेशन रेजिस्टर का हम लोगों ने किया था उसमें कुछ बातें आपको याद रखनी है। यदि आप वो बात याद रखेंगे तभी आप प्रश्न को बना पाएंगे। तो यहां मैंने एक बात बताया था कि आपको पूरा जो सर्किट है उसमें जो I का मान होता है वही I का मान यहां भी फ्लो हो रहा है, और वही I का मान कहां फ्लो हो रहा है, यहां भी फ्लो हो रहा है। तो आप देखेंगे I बराबर यहां पर क्या हो गया, 0.25 एम्पियर यहां फ्लो हो रहा है और यहां भी 0.25 एम्पियर फ्लो हो रहा है। लेकिन यहां R कितना है आपका 4 ओम और यहां पर R कितना है आपका 20 ओम। यदि आपको अब कैलकुलेट करना रहे कि आप जो है यहाँ V1 और V2 को कैलकुलेट करिए, क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा है कि यदि सीरीज में जोड़ा जाएगा तो यहाँ का पोटेंशियल डिफरेंस और यहाँ का पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, अलग-अलग होगा। तो यदि आप V1 जो निकालेंगे तो वह अलग आ जाएगा और V2 भी निकालेंगे तो वह भी क्या आ जाएगा, अलग आ जाएगा। तो V1 बराबर क्या हो गया, I R1 हो गया, और V2 क्या हो गया आपका, I R2 हो गया। I का मान आपको पता है 0.25 एम्पियर और R1 आपको पता है 4, तो यहां से इसको गुना करेंगे, ओम आपको लिखना जरूरी है, तो आपका ये 1 क्या हो जाएगा, वोल्ट आंसर हो जाएगा। और यहां पर आप कैलकुलेट करेंगे इसको तो ये क्या हो जाएगा, V2 I, I क्या हो गया 0.25 एम्पियर लिख देंगे आप, और R2 कितना हो गया आपका 20 ओम, और इसको आप जब गुना करेंगे तो ये क्या हो जाएगा 4 वोल्ट हो जाएगा, सॉरी फाइव वोल्ट हो जाएगा। तो आप देखेंगे कि ये पहले में कितना वोल्ट है, वन वोल्ट, और दूसरे में कितना वोल्ट है, फाइव वोल्ट। तो यह भी हम लोगों ने पढ़ लिया है कि यदि सीरीज में जोड़ते हैं तो V बराबर क्या होता है, V1 plus V two. तो V1 हो गया आपका वन वोल्ट और ये क्या हो गया फाइव वोल्ट, तो टोटल मिलाएंगे तो कितना हो गया सिक्स वोल्ट, यह भी आपको निकल जाएगा। तो इस प्रकार से आप सारे प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं यदि आपका कॉन्सेप्ट अच्छा से क्लियर है तो। तो अब हम लोग एक और चीज यहाँ देखेंगे, आपका पोटेंशियल डिफरेंस कितना आ गया, सिक्स वोल्ट आ गया, और आई का मान क्या हो गया, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव एम्पियर आ गया। तो आप देखेंगे कि यदि टोटल रेजिस्टेंस इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है तो आई बराबर क्या हो गया आपका, V बटा, ऐसे करेंगे V बराबर क्या हो गया I R, तो R बराबर क्या हो गया V बटा आई, और V आपका कितना हो गया सिक्स वोल्ट और I कितना हो गया ज़ीरो पॉइंट टू फाइव एम्पियर। और आप देखेंगे इसको काट के तो यह आ जाएगा ट्वेंटी फोर ओम। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि ये था चार ओम और ये बीस ओम था, तो ये दोनों चौबीस ओम निकला था, तो यहाँ भी आपका ट्वेंटी फोर ओम हो गया। तो आप किधर से भी प्रश्न बनाना चाहेंगे आपका आंसर वही आएगा, मतलब कि सही आएगा। यहाँ आप देख सकते हैं एक पैरेलल कॉम्बिनेशन का एक प्रश्न यहाँ पर आप दिया गया है। तो यहाँ पर 12.10 फिगर का ही यूज करना है हम लोग को, 12.10 का, और यहाँ पर तीन रजिस्टर्स दिए गए हैं, पाँच ओम, दस ओम और तीस ओम के। इसको पैरेलल में सजाया गया है और 12 वोल्ट बैटरी से इसको जोड़ा गया है। तो हम लोगों को देखना है ये सारे प्रश्न को, तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पैरेलल कॉम्बिनेशन किया गया है, पाँच ओम है, दस ओम है और तीस ओम है, अलग-अलग रेजिस्टेंस के रजिस्टर्स हैं और आप देख सकते हैं बारह वोल्ट सोर्स से यहाँ जोड़ा गया है। तो सबसे पहला यदि हम लोग इसको कॉम्बिनेशन निकालना चाहेंगे तो हम लोग लिखेंगे वन बटा R is equal to one by R one plus one बटा आर टू प्लस वन बटा आर थ्री, और इसके बाद आप लिख सकते हैं वन बटा R is equal to one बटा पाँच प्लस वन बटा दस प्लस वन बटा तीस। और जब आप इसको इस प्रकार से सॉल्व करेंगे तो पाँच, दस और तीस है इस प्रकार से, तो आप देखेंगे कि ये तीस और ये क्या हो गया छः प्लस तीन और प्लस एक, और ये हो गया दस बटा तीस, वन बटा आर, तो आर बराबर क्या हो जाएगा आपका तीन ओम। ये क्या हो गया आपका एक इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो गया। इसका मतलब आर का मान क्या हो गया आपका तीन ओम। यदि आर आपका तीन ओम आ गया है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस और आई का मान आपको नहीं पता है और पोटेंशियल डिफरेंस यदि 12 वोल्ट दिया गया है तो यहाँ से आई का मान निकाल सकते हैं। V is equal to क्या होता है I R, और यदि आई का मान निकालना है तो हम लोग क्या बोलेंगे V बटा आर। तो V यहाँ पर आपका कितना है 12 वोल्ट है, तो I का मान कितना हो गया आपका बटा यहाँ पर हम लोग क्या बोलेंगे, तीन ओम। तो ये हो गया आपका फोर एम्पियर। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि आई का मान क्या हो गया आपका, आई जो फ्लो हो रहा है वह हो गया फोर एम्पियर। लेकिन एक बात आप ध्यान दें, यहाँ पर V जो है सभी में एक समान होगा, मतलब ये पहला वाला जो रेजिस्टेंस है यहाँ भी V कितना होगा आपका, V हम लोगों ने बोला है 12 वोल्ट है, यहाँ भी कितना हो गया 12 वोल्ट होगा, और यहाँ भी कितना होगा 12 वोल्ट होगा। तो यहाँ इसका मतलब I1, I2 और I3 का भी अलग-अलग मान निकाला जा सकता है। जैसे कि हम लोग यदि I1 का मान निकालेंगे तो I1 का मान क्या हो जाएगा, I1 का मान हो जाएगा V बटा R1। तो V आप देख सकते हैं, V यहाँ पर कितना है 12 वोल्ट और I, R1 कितना हो गया आपका 5 ओम। तो आप इसको डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा 2.4 एम्पियर आ जाएगा। दूसरा में आप देख सकते हैं I2 का आप मान निकाल सकते हैं, V बटा क्या है R2, तो V आपका 12 वोल्ट है और ये क्या है 10, तो ये हो जाएगा 1.2 एम्पियर। और तीसरा आप देख सकते हैं I3, तो I3 क्या हो जाएगा V बटा R3, तो इसका मान आप देख सकते हैं V है 12 बटा ये क्या हो जाएगा 30, तो इस प्रकार से करेंगे तो ये हो जाएगा चार बटा दस, तो ये हो जाएगा पॉइंट चार एम्पियर। इसका मतलब I one plus I two plus I three हम लोग करके देखते हैं कि क्या ये आई के बराबर हो रहा है। तो I one आप देखेंगे ये two point four plus one point two plus क्या है ज़ीरो पॉइंट फोर, और आप जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा चार चार आठ और दो दस, एक एक दो और दो चार एम्पियर। तो आप देखेंगे 4.0 एम्पियर, इसका मतलब हम लोगों ने जो कैलकुलेशन किया हुआ क्या है, सही है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं आप, यदि आपको पूरा इसका थियरी याद है तो आप इसको आसानी से न्यूमेरिकल कर सकते हैं। हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि यदि ये पैरेलल कॉम्बिनेशन है तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में आई का मान क्या होता है, I one, I to और I three होगा। एकदम आप रटते जाएं इसको। इसके बाद हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि इसका जो पोटेंशियल डिफरेंस है वह तीनों में एक ही रहेगा। इसका मतलब यह भी पोटेंशियल डिफरेंस V है, यह भी V है और यह भी क्या रहेगा V। तो यदि, और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ R1 है, R2 है और R3 है। ये था 5 ओम और ये कितना है आपका 10 ओम और ये कितना है 30 ओम। तो यदि यहाँ पर R1, R2, R3 पता है आपको, V पता है 12 वोल्ट, तो I1 पता चल जाएगा, I2 पता चल जाएगा, I3 पता चल जाएगा और तीनों को जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, I भी निकल जाएगा। तो बहुत सारे प्रश्नों को यहाँ दिया जा सकता है जिसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये आसानी से समझ में आया होगा।
तो यहाँ एक और प्रश्न हम लोग देखते हैं। इसके पहले हम लोगों ने सीरीज वाले एक प्रश्न को देख लिया है और पैरेलल वाले एक प्रश्न को देख लिया है। तो यहाँ आप यदि प्रश्न को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पैरेलल दिया गया है और यहाँ भी पैरेलल दिया गया है, लेकिन अल्टीमेटली इन दोनों को सीरीज में जोड़ दिया गया है। तो सबसे पहले तो इस पैरेलल का हम लोग इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आर डैश निकाल देंगे और इसका भी मान लीजिए आर डैश डैश इस प्रकार से निकाल देंगे और जो भी इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा उसको हम लोग क्या बोल देंगे, जोड़ देंगे और जोड़ने पे हम लोगों को इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मिल जाएगा। और यदि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मिल गया तो आपको आई का मान फिर पता चल सकता है, क्योंकि यहाँ पर यह दिया हुआ है कि यह 12 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है। तो ठीक इसी प्रकार से प्रश्न को बनाया गया है। आर डैश निकालने के लिए जैसे हम लोगों को पता है फॉर्मूला वन बटा आर डैश बराबर क्या हो गया, वन बटा आर वन प्लस क्या करेंगे, वन बटा आर टू। तो वन बटा आर डैश क्या हो गया आपका, एक बटा दस प्लस ओम आप लिखते जाएंगे एक बटा चालीस, और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा आठ ओम। ऊपर क्या हो गया आठ ओम और नीचे क्या हो गया आपका, ये हो गया दस ओम। और अब देखें कि इसको फिर सीरीज में यहाँ जोड़ा गया है। अब ध्यान से देखें, ये हो गया टोटल आठ ओम और ये क्या हो गया आपका दस ओम, और इसको सीरीज में जोड़ा गया है तो आठ और दस टोटल क्या हो गया, टोटल हो गया आपका अट्ठारह ओम। तो यदि आपको करंट निकालना है तो V is equal to क्या होता है, I R. R आप देखते चलें कि कहां पर आपने क्या लिखा है। तो V is equal to I R होता है, तो आपको आर निकालना, सॉरी टोटल करंट निकालना है आई, तो आप क्या लिख देंगे V बटा आर। तो V आपको पता ही है, V क्या है यहाँ 12 वोल्ट है और टोटल रेजिस्टेंस आप इसको जो भी नाम देना चाहते हैं उस प्रकार से नाम दें। जब आप सॉल्व करेंगे तो R, R dash, R double dash, ये सब चीज़ आप ध्यान रखें। तो आपको यहाँ पता है कि ये 12 वोल्ट है और ये कितना हो गया 18 ओम, और इसको जब आप डिवाइड करेंगे तो ये देख सकते हैं आप 0.67 एम्पियर आ गया। तो इस प्रकार से बहुत सारे प्रश्न आपके हेल्प बुक में दिए गए हैं, उन सबको सॉल्व कर लीजिए, क्योंकि इससे बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।